आज से कुछ हफ्ते पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने ये डिस्कस करा था कि आपके लिए कौन सी कार लेना सही होगा, क्या ये यूज़ car है या फिर एक न्यू कार है। दोनों cars अलग अलग सेट ऑफ यूज़र्स के लिए सही साबित हो सकती हैं। कुछ लोगों के लिए न्यू कार लेना ही सही डिसीजन होता है और कुछ लोगों के लिए एक used car better decision बनता है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, आप उसको चेक कर सकते हैं, शायद आपकी कोई हेल्प हो। लेकिन अगर आपने ऑलरेडी डिसीजन बना लिया है कि आप एक used car लेंगे तो उसके लिए कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। Used car मार्केट में काफ़ी ज़्यादा ठग बैठे हुए हैं, काफ़ी ज़्यादा ऐसे ट्रिकी लोग बैठे हुए हैं जो आपको कोई भी गाड़ी चिपका देंगे और आप हमेशा बाद में पछताते रहेंगे। तो इनिशियली चाहे वो कार आपको सस्ती पड़े, बाद में आपके वो रिपेयर्स हों या सर्विसेज हों, उसमें आपका रेगुलर एक्सपेंस होता रहेगा और आप उसमें काफ़ी ज़्यादा फंस जाएंगे। तो इस वीडियो में हम बेसिक तरीके से समझाएंगे, बहुत ही टेक्निकल नहीं है, कोई भी समझ सकता है, बिल्कुल ही ईजी चीज़ें हैं। अगर आप इसको अच्छे से फॉलो करेंगे, स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे और आप इजीली समझ जाएंगे कि आप एक सही कार ले रहे हैं या फिर आप आपको कोई ख़राब कार चिपका रहा है। और अगर जब आप ये चेक्स करते भी हैं डीलर के सामने तो डी, डीलर खुद ही अलर्ट हो जाता है कि ये पार्टी जानती है कि इस कार में क्या सही है क्या नहीं है, और वो उसी हिसाब से आपको पहले ही बता देगी, आपसे कुछ छुपाएगी नहीं और आपको ऐसी cars दिखाने से भी फिर डरेंगे वो। तो इम्पॉर्टेंट है कि आप थोड़ा सा अवेयरनेस शो करें, आप थोड़ा सा वहाँ पे दिखाएं कि आपको जानकारी है सबकी, और इस तरह से आप एक स्कैम से बच सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये चेक करेंगे कि कार एक्सीडेंटल है या नहीं है, ये कैसे पता करें। तो चलिए, आपकी बस जानकारी के लिए बता दूं, ये कार राइट साइड में एक जगह डिवाइडर में लगी थी बहुत पहले, लगभग साल डेढ़ साल पहले। उसके बाद इसके सामने कुछ रिपेयर्स हुए हैं, रीपेंट वगैरह हुआ है, ऐसी ऐसे कुछ रिपेयर्स वगैरह हुए हैं जो कि अभी आपको देखने से बिल्कुल पता नहीं चलेगा। कार एकदम फ्रेश लग रही है, छोटे मोटे माइनर स्क्रैचेस वगैरह आपको बॉडी पे दिखेंगे, उस उसके अलावा आपको कुछ भी ऐसा मेजर नहीं दिखेगा। तो अगर आप इसको प्रॉपरली चेक नहीं कर पाएंगे तो आपको ये पता नहीं लगेगा कि आपके पास एक एक्सीडेंटल कार आपको बेच दी गई है, जैसा कि ये कार है। तो देखने में बिल्कुल नहीं लग रही है, एकदम फ्रेश लग रही है, लेकिन आपको दिखाऊँ। अब सबसे पहले अगर हम यहाँ पर चेक करें तो आप यहाँ पर ये देखिए, आपको अलग से ये पेंट दिख रहा होगा, यहाँ पर किया गया है, यहाँ पर रिपेयर्स हुए थे। ये सामने का जो बोनट का पार्ट है ये रिपेयर हुआ था, जिसके चक्कर में यहाँ पर आपको दिख सकता है कि आ, कुछ जॉइंट्स हैं जिन्हें दोबारा से किया गया है, लेकिन इसमें काफ़ी अच्छे से ये कंपनी के अंदर ही हुआ है, मारुति कंपनी के अंदर ही हुआ है, तो बहुत कम आपको डिफेक्ट्स दिखेंगे। लेकिन यहाँ पर फिर भी साफ साफ पता चल रहा है कि यहाँ यहाँ पर काम हुआ है। तो एक तो ये चीज़ है, यहाँ से हमें पता लग रहा है, और सेम इस साइड भी है, यहाँ भी है आ, यही चीज़, क्योंकि पूरा का पूरा सामने आ, ये रिपेयर हुआ था, मतलब इसकी डेंटिंग वगैरह हुई थी, निकाल के दोबारा लगाया गया है, तो ये यहाँ पर साफ पता चल रहा है। तो आपको भी ये चीज़ देखनी है, कार में कहीं ऐसे विजिबल साइंस ऑफ रिपेयर तो नहीं है, अगर हैं तो आप उस पर नेगोशिएट कर सकते हैं, आप उस पर क्लैरिफिकेशन ले सकते हैं। सेम यहाँ देखिए, यहाँ भी नीचे देखिए, यहाँ पर पेंट के निशान हैं जो आप देख पा रहे होंगे। तो आपको ये अच्छे बारीकी से चेक करना है, ऐसे कोई भी वेयर एंड टेयर के पेंट के निशान जो आपको दिख रहे हैं, आपको उसके बारे में ब्रो जो भी आपका डीलर होगा, ब्रोकर होगा, क्लैरिफिकेशन लेनी है। यहाँ भी देखिए, यहाँ पर अंदर में <clears throat> तो ये चीज़ आपको देखनी आनी चाहिए। उसके बाद आपको बोनट खोल के ये जो नट बोल्ट्स लगे हैं, इनमें भी आपको निशान दिख सकते हैं अगर ये खुला होगा तो। अगर ये रिपेयर हुआ होगा, इनमें भी आपको निशान दिख सकते हैं, आ, पाने वगैरह के निशान आपको दिखेंगे, या फिर कलर में थोड़ा बहुत मिसमैच होगा। तो इसमें ये बोनट में कोई इशू नहीं था ऊपर, तो बिल्कुल नॉर्मल लग रहा है, लेकिन अगर ऐसा कुछ होगा तो आपको वो दिख जाएगा। इसके बाद हम आते हैं जो हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चेक है, इन engine की कंडीशन को चेक करना। ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जा हो जाता है क्योंकि engine आपको सबसे बड़ा खर्चा देता है अगर कार में प्रॉब्लम हुई, और ये एक रेकरिंग खर्चा रहता है, बार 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 होता है। तो कार को आपने स्टार्ट करके आइडल पे रखना है, आपको ये इंडिकेटर स्ट्रिप बाहर निकालनी है engine से। अब ये जहाँ से हमने ये निकाली है, ये वाली जो आ, होल है, इसमें से आपको कोई भी ऑयल के छींटे बाहर नहीं आने चाहिए, पहली चीज़, और धुआं भी बाहर नहीं आना चाहिए। तो अगर ये आपको विजिबली नहीं दिख रहा तो आप कोई वाइट पेपर ऐसे इस पर रख दें हल्का सा, और अब आप कार को आराम से 1500 से 2000 आरपीएम पे एक्सेलरेट करें, न्यूट्रल पे ही रखें। 1500 से 2000 आरपीएम पे के बीच में कॉन्स्टेंटली 30 से 40 सेकंड के लिए रखें, उससे ज़्यादा आपको एक्सेलरेट नहीं करना है आइडल पे, तो न्यूट्रल गियर में। तो उसके बाद आप वापस आके इसे चेक करें, अगर इस पर किसी भी तरह का कोई रेजिड्यू आपको दिखता है तो मतलब engine में कोई इशू है, तो आपको ये कार बिल्कुल भी नहीं लेनी है। ये चेक सबसे इंपॉर्टेंट चेक है और सबसे सिंपल भी है, तो इसे हर हाल में चेक करना चाहिए। तो engine बे के अंदर मोटा मोटा इतना ही है, बाकी आप एक किसी भी तरह की विजिबल वेयर एंड टेयर को चेक कर लें, कोई भी चीज़ आपको और लगे, आ, मतलब अपनी जगह पे ना लगे आ, या डिफरेंट लगे, तो आपको उसके बारे में क्वेश्चन करना है। और अगर आपको सेटिस्फैक्ट्री उसमें कोई आंसर नहीं मिलता या आपको ज़रा सा भी डाउट होता है तो आप उससे दूर ही रहें। बैटरी की कंडीशन भी चेक करें एक बार, बैटरी की हेल्थ अच्छी है, कोई बैटरी की चेक लाइट तो नहीं आ रही, वो भी इंपॉर्टेंट है। अब सेम हम डोर पैनल्स में भी चेक कर सकते हैं कि कार एक्सीडेंटल है या नहीं है। तो डोर पैनल्स में आप ये चीज़ हटाएंगे, आप ये हटा के जब यहाँ पे चेक करेंगे तो आपको ये वेल्डिंग के मार्क्स दिखेंगे। तो ये इवन होने चाहिए और <clears throat> बिल्कुल एक जैसे मार्क्स होने चाहिए। तो अगर इनमें कोई आपको अनइवन या फिर आपको एक डिफरेंट टाइप की वेल्डिंग दिखे तो आप ये मान के चलिए कि मेजर एक्सीडेंट में इन्वॉल्व हुई है कार और इसमें उसके बाद बॉडी रिपेयर हुई है। तो इस केस में यहाँ पे कोई इशू नहीं था, कैबिन बिल्कुल ठीक था, यहाँ पे कोई रिपेयर नहीं हुआ है, तो ऐसे आपको ये मार्क्स नॉर्मल ही दिखेंगे। नेक्स्ट है आपको कार के शॉक एब्जॉर्बर्स वगैरह को भी चेक करना है। अगर आपको इनमें कोई भी लीकेज दिखे, आपको कोई इनमें ऑयली कुछ फील हो, तो मतलब ये लीक हो गए हैं, मतलब ये ख़राब हो गए, इनको रिपेयर कराना पड़ सकता है और ये भी काफ़ी मोटा खर्चा बैठता है, तो आप वो चेक कर लें। इसमें हाथ डाल के आप देखिए, अगर आपके हाथ में कुछ भी ऐसा ऑयल सा लग रहा है, मतलब इसमें ख़राब है। तो दोनों साइड सामने आप ये चेक करें। ये काफ़ी कॉमन प्रॉब्लम है, लेकिन इसमें काफ़ी खर्चा भी आ जाता है, चार पाँच हज़ार का खर्चा आता है। तो आप ये भी पहले ही चेक कर लें। आप कार के अंदर एक बार बैठेंगे, यहाँ भी कुछ छोटे मोटे चेक्स हैं जो हम करेंगे। कार को एक बार स्टार्ट कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में किसी भी तरह की चेक engine लाइट नहीं होनी चाहिए स्टार्ट होने के बाद। अभी सिर्फ सीट बेल्ट और हैंड ब्रेक की लाइट्स हैं जो कि नॉर्मल है, क्योंकि हैंड ब्रेक लगा हुआ है और सीट बेल्ट मैंने नहीं पहनी। इसको छोड़ के किसी भी तरह की चेक engine लाइट अगर आती है, कोई भी आपकी वार्निंग लाइट अगर आती है, तो आप इस गाड़ी से दूर रहें, क्योंकि वार्निंग लाइट्स का मतलब गाड़ी में कुछ इश्यूज़ हैं। अनलेस एंड अनटिल आपको डीलर उन लाइट्स को एड्रेस करता है और मतलब वो क्लियर कराता है, कुछ बेसिक डायग्नोसिस से भी क्लियर हो जाती हैं, लेकिन कुछ ऐसी लाइट्स हैं जिनके लिए रिपेयर्स वगैरह होना ज़रूरी होता है, तो आप वो अच्छे से चेक करें और उसके बाद ही डिसीजन लें। इस केस में कोई ऐसी लाइट नहीं आ रही। नंबर दो, आपको ब्रेक की कंडीशन, हैंड ब्रेक और नॉर्मल जो आपका फुट पेडल ब्रेक है, दोनों ब्रेक की कंडीशन चेक करनी है। अब अब जब आप ब्रेक चेक करेंगे तो आप ये सारे लीवर्स के चेक करें कि इनको ये प्रॉपरली रिस्पॉन्स कर रहे हैं कि नहीं। मतलब अगर मैं ये एक्सेलरेटर दबा रहा हूँ तो यहाँ सामने भी एक्सेलरेट हो रहा है या नहीं हो रहा है, आरपीएम्स बढ़ रहे हैं या नहीं बढ़ रहे हैं, या इसमें कोई लैग लग रहा है। तो अगर ऐसा है तो इसके, इसको चेक करवाना ज़रूरी रहता है। ये भी एक इशू हो सकता है, engine की असेंबली में कहीं पे कोई इशू हो सकता है, तो इससे थोड़ा दूर रहना है <clears throat> और प्रॉपरली ये रिस्पॉन्स करना चाहिए। सेम है ब्रेक का, ब्रेक आपका स्मूथ होना चाहिए। ब्रेक बहुत ज़्यादा हार्ड या बहुत ही लाइट भी नहीं होना चाहिए एकदम, मतलब क्लच कंपैरेटिवली लाइट रहता है। अगर आप क्लच को देखें, क्लच दबाने से बड़े इजीली नीचे जाता है, बट ब्रेक में एकदम वो मतलब बहुत नीचे नहीं जाना चाहिए, इसमें थोड़ा सा आपको पुश की ज़रूरत पड़ती है एज अपोज टू क्लच। तो क्लच भी अगेन इतना नहीं होना चाहिए कि आपने पैर रखा और वो दब गया, और बहुत ज़्यादा स्टिफ भी नहीं होना चाहिए, तो ये भी चीज़ आपको देखनी है। नेक्स्ट आएंगे गियर बॉक्स चेक करना। अब गियर बॉक्स आपको गाड़ी में बैठे बैठे आपको पता लग सकता है। जब आप गियर शिफ्ट कर रहे हो तो गियर्स ईजीली शिफ्ट होनी चाहिए। जैसे आप देखिए न्यूट्रल पे है, एक पे लगाया, बड़े आराम से एक हाथ से शिफ्ट हो गई, वापस दो पे लगाया, आराम से गई, ऐसे तीन, चार और पाँच और ऐसे ही रिवर्स। तो किसी भी गियर में कोई इशू नहीं आया जब मैं गियर एंगेज कर रहा था। यही चीज़ आपको ड्राइव करते टाइम भी चेक करनी है कि ड्राइव करते टाइम ये गियर अटक तो नहीं रहे। अगर गियर अटक रहे हैं तो गियर बॉक्स में इशू है, आपको सिंक्रोनाइजर रिंग्स चेंज करानी पड़ सकती हैं, क्लच प्लेट चेंज करानी पड़ सकती है। ऐसे कुछ खर्चे हैं जो मेजर रहते हैं, तो उससे भी आपको दूर ही रहना है। ऐसे मेजर जो इश्यूज़ हैं इनसे आपको दूर रहना है। सेम है आपको क्लच, ब्रेक और एक्सेलरेटर की परफॉर्मेंस ड्राइव करते टाइम। और लास्ट है अपना हैंड ब्रेक। हैंड ब्रेक भी आ, वैसे ये बहुत बड़ा मेजर इशू नहीं रहता, लेकिन हाँ इसका वर्किंग होना ज़रूरी है, क्योंकि आप आप अगर कार ले रहे हैं तो आपको कार एक वर्केबल ड्राइवेबल कंडीशन में मिलनी चाहिए। तो ये भी प्रॉपरली एंगेज और डिसएंगेज होना चाहिए। जैसे इसे देखेंगे ये आराम से ब्रेक लग रहा है और आराम से रिलीज़ भी हो रहा है। तो अगर इसमें कोई दिक्कत है तो ये भी आप चेक करवा लें, ये भी आप रिपेयर करवा लें। तो ये थे कुछ मेजर इश्यूज़ जो आपको चेक करना आना चाहिए। ऐसे ही आपने पूरी कार को इंस्पेक्ट करना है और एक बार ड्राइव करके देखना है। पाँच सात किलोमीटर ड्राइव करें कम से कम, कार को गड्ढों में लेके जाके देखें, कार को नॉर्मल रोड पे देखें, कार को अपहिल वगैरह जैसी जैसी कंडीशंस हैं उनमें ड्राइव करके देखें कि कार प्रॉपर रिस्पॉन्ड कर रही है या नहीं कर रही है। तो आ, सारी लाइट्स वगैरह, सारे सिग्नल्स, इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह अच्छे से चेक कर लें लेने से पहले। तो ये तो बेसिक चेक है कि क्या-क्या आपकी कार में बिल्कुल नहीं होना चाहिए, जैसे एक्सीडेंटल इश्यूज़ नहीं होने चाहिए या फिर engine का कोई मेजर इशू नहीं होना चाहिए, क्लच प्लेट वगैरह, गियर बॉक्स वगैरह का इशू नहीं होना चाहिए, जो आप ड्राइव करके ही आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब कुछ ऐसे इश्यूज़ जो कि कार, कार की वैल्यू को घटा तो देते हैं लेकिन कार की परफॉर्मेंस पे कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता, तो उन इश्यूज़ को आप इग्नोर कर सकते हैं, लेकिन आप उनको नोटिस ज़रूर करें और उसके बेसिस पे आप नेगोशिएट करें। तो आपको जो भी एक्स प्राइस वो कोट करता है ब्रोकर, उस पर आप डिस्काउंट ले सकते हैं, क्योंकि आपने कुछ इश्यूज़ को आइडेंटिफाई करा है और उसके बेसिस पे आपको लगता है कि उस पर काम होना है, इसलिए आप उससे डिस्काउंटेड <clears throat> rate पे उस वक्त आप नेगोशिएट कर सकते हैं। फर्स्ट है कार में कोई भी डेंट और पेंट का काम, ठीक है। आपकी कार में अगर ऐसे कोई विजिबल डेंट्स हैं, विजिबल रीपेंट का काम हो रखा है या स्क्रैचेस वगैरह हैं, इससे कार की परफॉर्मेंस पे, कार की क्वालिटी पे, ड्यूरेबिलिटी पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये माइनर स्क्रैचेस हर कार में आ जाते हैं, तो आपको वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जाके नेगोशिएट करना है। तो ऑन एन एवरेज किसी भी गाड़ी का एक नॉर्मल एक पार्ट, क्योंकि जब भी पेंट होता है, डेंटिंग होती है, पेंटिंग होती है, तो पूरे पार्ट की होती है, जैसे डोर पैनल लगा लीजिए या फ्रंट बम्पर या रेयर बम्पर, तो एक उसी चीज़ की ट्रीटमेंट नहीं होती, पूरे पूरे पार्ट की होती है, तभी वो इवन लुक आता है। तो आपको उसके हिसाब से उससे नेगोशिएट करना है। तो <clears throat> दो से तीन हज़ार रुपये या फिर कुछ कुछ गाड़ियों में चार पाँच हज़ार रुपये पर पार्ट का आपको डेंटिंग एंड पेंटिंग का काम होता है। उसी हिसाब से आप उनको बोल सकते हैं कि यहाँ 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 ये ये डेंट्स हैं, ये ये इशूज़ हैं जो हमने आइडेंटिफाई करें, इसके बेसिस पे इनमें काम होना है, या तो आप काम करवा के ये दें या फिर ये आप उसमें से काट लें और हमें उसके बाद जो प्राइस बनता है वो बताएं। तो ये चीज़ भी आपको देखनी आनी चाहिए। और फाइनली टायर की कंडीशन, अगेन टायर की कंडीशन में आपको एक बार टायर्स दिखा देता हूँ। ये है, ये मैंने पहले भी वैसे आ, करके दिखाया था आपको। ये जैसे टायर लगे हुए हैं ऐसे ही आ, देखने में ये बिल्कुल नॉर्मल लग रहा है, नॉर्मल है। तो इस इन सारे किसी भी टायर में यहाँ पर ये निशान होंगे, ये मार्क्स होंगे थ्रू आउट, और ये एकदम सेम होंगे, एक ही जैसे इन मार्क्स होंगे, इक्वल कट्स होंगे, लेकिन इनकी डेप्थ अलग-अलग हो सकती है। आ, तो इनकी डेप्थ को आपको देखना है। तो ये देखिए, ये, ये टायर घिस घिस के इनकी डेप्थ अभी इतनी है, मेरे हिसाब से फिफ्टी परसेंट इनका यूज़ हो गया है, फिफ्टी परसेंट यूज़ बाकी है, उसके बाद ये चेंज करने पड़ सकते हैं। तो जितना ये, आ, ये मार्क इसके पास आएगा उतने टायर्स मतलब उनकी लाइफ कम होती जाएगी। तो ये हाफ वे है और आ, अभी मे बी दो या तीन साल बाद आ, ये चेंज कराने पड़ सकते हैं। तो आप ऐसे ही सारे टायर्स को चेक करें, जिस भी टायर में इंक्लूडिंग स्पेयर टायर, जिस भी टायर में आपको लगे कि ये मार्क काफ़ी नीचे आ गया है, तो आप उस, उस हिसाब से उस टायर का कॉस्ट कम कर सकते हैं। तो ये सिर्फ टायर के लुक पे ना जाएं, टायर शाइनी है, चमक रहे हैं, पॉलिश करे हुए हैं। अब इस कार में देखिए, यहाँ पर देखिए इसके टायर्स में अभी ये भी ये जो आपको ये दिख रहे हैं ये ये सब भी दिख रहा है और इसमें वेयर कम हुआ है, मतलब ये हार्डली पच्चीस से तीस परसेंट वेयर आउट हुए हैं एज़ कंपेयर टू ये वाली कार। यहाँ देखिए, यहाँ ये ग्रूव्स छोटे हैं और यहाँ पर ये ग्रूव्स अभी काफ़ी बड़े हैं। तो आप ऐसे कंपेयर कर सकते हैं टायर्स की कंडीशन को। लेकिन अगर ये काफ़ी पास आ गया, मतलब यहाँ सामने वाला जो एरिया है इतना पास ऊपर में भी आ गया है, तो आपको ऐसे टायर्स के बारे में बात करनी है और नेगोशिएट करना है। तो ये मेरे ख्याल से कुछ इंपॉर्टेंट चेक्स हैं जो कोई भी इंसान कर सकता है, एक लेमैन कर सकता है और इससे अपनी कार पे होने वाला मेजर खर्चा बचा सकता है। तो अगर आपको इनमें से जो मेजर इश्यूज़ हैं कोई भी मिलता है, जैसे engine का कोई इशू आपको आइडेंटिफाई होता है, या फिर आपको कार ऐसा लगता है कि एक्सीडेंटल कार है, जगह जगह पे रिपेयर्स के निशान हैं, तो आपको उस कार से दूर रहना है। कोई मतलब नहीं बनता आप उस पर कितना भी नेगोशिएट करें, इवेंचुअली वो एक ख़राब सौदा हो सकता है, आप आपके लिए वो काफ़ी भारी पड़ सकता है। तो ऐसी कार से आप दूर रहें। लेकिन अगर आप ये छोटे मोटे माइनर इश्यूज़ आइडेंटिफाई करते हैं तो इनके बेसिस पे आप नेगोशिएट करें और रेट को कम कराएं। तो दोनों तरह से आप अपने आप को बचा सकते हैं। आप एक अच्छी डील भी ले सकते हैं थोड़ी सी जानकारी की वजह से, और आप एक ख़राब कार लेने से भी बच सकते हैं। तो होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो, आपको कुछ इससे जानकारी मिली हो। आ, अगर आपको ये अच्छी लगी तो आप हमें कमेंट्स में प्लीज़ बताएं, और आ, आप नेक्स्ट क्या वीडियो देखना चाहेंगे ये भी हमें बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।